हेलो दोस्तो, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से खेल पॉइंट पर दोस्तो, गुजराट टाइटेंस के नए कप्तान शुमन गिल आए दिन कोई ना कोई रिकॉर्ड अपने नाम करते रहते हैं आईपेल 2023 के दुरान उन्होंने 800 से अधिकरन बनाए थे और औरेंज कैप भी अपने नाम की थी हलाकि पिछले सीजन के मताबिक इस बार उनके शुरुआत अच्छी नहीं हुई और वो सुरू के मैचों में संघर्ज करते नजर आए लेकिन पंजाब किंग्स की खिलाब अर्थ सतक्य पारी खेल कर उन्होंने फॉर्म में अपनी वापसी का एलान किया इसके बाद अब उन्होंने राजस्थान रोयल्स के खिलाब जैपूर के सवाई मांसे के स्टेड़ में खेले गए मुकाबले में एक बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम किया है उन्होंने दिगज बल्लेबाज विराट कोली को पीछे छोड़ दिया है दरसल शुमन गिल ने IPL में अब तक 3000 रन पूरे कर लिये हैं और इसी के साथ वो सबसे कम उम्मर में ये कारनामा करने वाले खिलाडी बने है गिल ने 24 साल और 215 दिनों में ये बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम किया है जबकि उन्होंने इस मामले में विराट कोली को पीछे छोड़ा है कोली ने IPL में अपने 3000 रन 26 वर्स 186 दिन की उम्मर में पूरे किये थे तो वही इसके अलावाद दाय हाथ के बल्ले बाज ने एक और बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम किया है आपको बता दे कि 24 वर्से शुमन गिल सबसे कम पारियों में 3000 रन पूरे करने के मामले में चौथे स्थान पर आ गए हैं इस लिस्ट में सबसे उपर पूर्व दिगस बल्ले बास क्रिस गेल मौजूद है जिन्होंने ये कारनामा 75 पारियों में ही कर दिया था तो वही दूसरे स्थान पर लखनोस उपर जायंट्स के कप्तान केल राहूल मौजूद है जिन्होंने आईपेल में अपने 3000 रन 80 इनिक्स में पूरे किये थे तो वही राजस्थान के सलामी बल्लेबास जौस बटलर इस मामर में 85 पारियों के साथ तीसरे स्थान पर बरकरार है अब इस लिस्ट में गिल का नाम भी जुड़ गया है और वो 94 पारियों में ये कारनामा कर चुके हैं अगर इस लिस्ट में कोहली की बात करे तो उन्होंने 110 पारियों में ये कारनामा किया था और अब सुमन गिल उनसे ऊपर निकल गए हैं दोस्तो सुमन गिल ने अब तक अपने IPL करियर में कुल 97 मैच खेले हैं जिसकी 94 पारियों में 38 से अधिक कियोसत के साथ 3000 रन बनाए हैं इस दोरान उनके बल्ले से 3 सतक और 19 अर्थ शतक निकले हैं तो वहीं उनका हाइस स्कोर 139 रनों का रहा है इसके अलावा 24 वर्सेस खिला पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और श्रेयर करें इसके साथ ही IPL 2024 से जोड़ी ऐसी तमाम खबरें जानने के लिए खेल पॉइंट को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले धन्यवाद